शाउमी ने अपना पहला बैजल लेस वाला फोन तकरीबन लॉंच करी दिया है जैसा कि आप जानते ही हो शाउमी का यह मॉडल है मी मिक्स 2 जिसका तकरीबन 6 इंच बैजल लेस का डिस्पले होगा फिंगर प्रिंट स्कैनर और बाकी सबी सेंसर आपको इसके अंदर मिल जाएंगे इंडिया में भी शाउमी इसे 3 वेरियंट में लॉंच कर रहा है 6 GB रेम और 64 GB वाला वेरियंट और 6 GB रेम और 128 GB स्टोरेज और 256 GB स्टोरेज तो खुल मिला के इस स्पैसिफिकेशन वगेरा सब कुछ ठीक ठाक है और जादा पहतर तो जब होगा जब इसका प्राइस भी इंडिया में ठीक ठाक हो देखते हैं शाउमी इसे कितने प्राइस में इंडिया में लॉंच करता है वैसे उमी इदा 30-35,000 रोपे के बीच में ये प्राइस होने वाला है और वहीं दूसरी न्यूज अगेन शाउमी की तरफ से है शाउमी के Note 5 की कुछ फोटोस लीक हुई है जो आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं और एक अच्छी बात यह है यह फोन भी बैजल लेस होगा जो कि 5.5 इंच की स्क्रीन के साथ होगा इसमें भी शायद आपको डूल कैमरा का सेटप मिल जाए और अफ़कोर्स फिंगर्पिंट स्कैनर भी आपको इसमें मिल जाएगा अच्छी बात यह है कि इसमें 4000 इमेच की बैटरी मिलती है 3GB रेम या 4GB रेम के साथ में यह हो सकता है लॉंच और उमी इदे शाउमी का यह वाला फोन आपको बजट प्राइज में मिल जाएगा जिसमें कि आपको बैजल लेस स्क्रीन का मज़ा ले पाएगे देखते हैं कितना प्राइज होगा तकरिवन 11-13,000 रुपे का प्राइज इसका होना चाहिए अगर इस प्राइज में लॉंच होता है तो काफी अच्छी बात होगी दोस्तो अगली न्यूज है वन प्लस की तरफ से रूमरती वन प्लस 5T लॉंच नहीं होगा डारेट वन प्लस 6 आएगा लेकिन खबर है वन प्लस 5T नौवंबर के मन्त में लॉंच होने वाला है अब देखते हैं इसकी लॉंचिंग में क्या कोच है इस फोन में तो दोस्तो आप मुझे कॉमेंट में लिख कर बताइए क्या आप शाओमी के Mi Mix 2 जो की बैजल लेस फोन होगा क्या आप इसे 30 से 35 जार रुपे की रेंज में खरीदना चाहेंगे या फिर आप शाओमी के बजट फोन का इंतिजार करेंगे जो की 11 से 13 जार रुपे के आसपास में हो सकता है 5.5 इंच की डिस्पले के साथ में जो की अगेन बैजल लेस होगे शाओमी का बजट फोन होगा आप मुझे ये भी बताना क्या आपको ये टेक निउस पसंद आई क्या आप चाते हैं मैं इसी तरह की टेक निउस आप लोगों के लिए लाता रहूँ आप मुझे कोमेंट में लिकर बता सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें शेयर करें और अगर ये चनल आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें तो मैं हमेशा आपके लिए टेक लिडिट जानकरी लाता रहता हूँ तो मिलते हैं अगले अपडेट में तब तक के लिए बाबाई